जिला उना की पुलिस चौकी जोल के तहत स्तोतर गाउं में करंट की चपेट में आने से एक युवक की मोथ हो गई मृत की पहचान आशिव निवासी स्तोतर के रूप में हुई है पुलिस ने शब को कबजे में लेकर जांच शुरू कर दी है जानकारी के अनुसार आशिव विदित बोर्ड में कारे रत था सोंबार को वह काम करने के लिए गया तो अचानक ही बिजली के चपेट में आ गया जिससे वह जमीन पर गिर पड़ा स्थानिय लोगों ने उसे अस्पताल पहुंचाया लेकिन चिकित्सको ने उसे मृत घूशित कर दिया आशिव अपने माबाप का एकलोता पुत्र था शब के पोस्माडम को लेकर परिजनों में आकरोश दिखा परिजनों ने विदित बोर्ड के अधिकारियों को लेट पहुंचने पर भी रोश जताया जिसको लेकर काफी गहमा गहमी का महौल रहा उधर एसपी दिवाकर ने कहा कि मामले की जांच की जा रही है पर भी जोती है जैसे कि मारे की कंपनेंट है विजली बंद है तो वो बिजली टीक कंद कर गया जैसे पोल पे चड़ा सब्सक्राइब लेकिन जो परवार के लोग है उनका कहना है कि कभी आ बता रहे है कि मीटर रीडिंग लेने किया था कभी कह रहे हैं पहुत से गिर गया और कभी कह रहे है कि क्रण्ट लगा कंपनेंट ही करने कि वारे में मैं तो अक्चली मीटिंग में आ था सही पोड़ जो जैसा आप कि इसकते हैं कि नो निकिस काम के लिए लिए आपके करमचारी के अज मृत्ती हुई है क्या उसका कारण तो ऐसा है ना कि मेरे को मैसेज आया कि आरास्तों चाहिए लग गया है किसी को मेरे टीमेट को करण्ट लग जा है तो अक्चली तो जो किया था बंदा जो आभी तो कह रहे हैं बोल रहे कि मेंटर रेडिंग लेने गया था और चाहिए अजुआ घंट करने लिए तो यह लाइनमेन था यह क्या था सफ्क्रेंट को क्या जो जो जीनियर टीमेट है वह रिडिंग भी लेते हैं और कम्प्लेट वह देखते हैं दिफिय हिमाचल वेब टीवी के लिए उना से मनिंदर अरोडा की रिपोर्ट